10 साल बाद कोई भी ऐसा व्यक्ति जीवित नहीं बचेगा जिसने 1947-विभाजन के साथ मुस्लिम लीग और कांग्रेस की भयावहता देखी हो। पंचानवे साल की बुजुर्ग आपको बता रही है कांग्रेस मुक्त भारत कितना महत्वपूर्ण है।
भारत माता की जय। अब मैं आपको अपनी बात बताती हूँ कि जब पाकिस्तान बना था तो हम वहाँ पाकिस्तान में रहते थे। तो मुसलमानों ने कहा कि हम तो जब भी हमला होएगा तो हम पहले डॉक्टर साहब के घर जाएंगे। हमारे फादर डॉक्टर थे और हमारे पास पैसा सोना लड़के हम तीनों बहनें जवान थी, इसलिए वहाँ से माल भी मिलेगा और लड़कियाँ भी मिलेगी। तो इसलिए हमने क्या सोचा, हमारे पापा के पास पिस्टल थी, डॉक्टर थे, सब कुछ था, लेकिन और कुछ नहीं था। उन्होंने रातों रात ही सामान बांधा ज़रूरत का, बाकी सब कुछ छोड़ छाड़ के ना वहाँ से किसी को बिना बताए तो गाड़ी में बैठ गए। और मेरे ससुराल वहाँ थे रावलपिंडी में। रावलपिंडी में हम रुके और उनको कहा कि तुम भी हमारे साथ चलो, ये पाकिस्तान बन जाएगा तो तुम लोगों से सब कुछ खिंच जाएगा, इसलिए आप अभी से हमारे साथ चलो। उन्होंने कहा हमारा तो यहाँ दुकानें हैं, मकान है रावलपिंडी में, हमारा बिजनेस है, आप लोग अपनी बच्चों को लेके जाओ, वो नाजुक पली हुई हैं, लेकिन हम तो जब हमला करेंगे ना तो हम गुरुद्वारे जाके बैठ जाएंगे और जब हमला खत्म होएगा तो हम वापस आ जाएंगे अपने घर, सब कुछ। हम तो छोड़ छाड़ के कहाँ भिखमंगे होके कहाँ जाएं हम, ठीक है। हम लोग तो आ गए, ठीक ठाक पहुंच गए। और बाद में क्या हुआ, रावलपिंडी में आग लगा दी चारों तरफ, और मेरे ससुराल वाले क्या और घर वाले क्या और आस पड़ोस वाले भी क्या, सब कुछ उनको मिलिट्री के आए ट्रक और मिलिट्री के ट्रकों में घसीट घसीट के जैसे भेड़ बकरियां डालते हैं ना, ऐसे उनको डाल दिया और जाके कहाँ भटका, कैंपों में। और कैंपों में छोटे छोटे बच्चे, मेरे नंद के गोदी में बच्चे थी, जिठानी की गोदी में बच्ची थी, वो बेचारी रास्ते में उनको मर गए, दूध नहीं मिला, खाना नहीं मिला, और ऊपर से पैकेट देखते रहे, ऊपर से पैकेट देखते रहे, भाई कुछ आएगा तो हम खाएंगे कुछ।
અમારી તમામ માહિતીથી અપડેટ રહેવા માટે જોડાયેલા રહો S9News સાથે.